साथियों, आपने कांग्रेस और उसके सहयोगियों के 60 वर्ष भी देखे और चौकीदार के 60 महीने भी देखे हैं। बताइए, कांग्रेस के नामदारों ने कितनी बार अरुणाचल की सूद ली थी? कोई कांग्रेसी आता था क्या अरुणाचल में? दिल्ली के नेताओं को फुर्सत थी क्या? अरे यहां के नेता जाते थे, हफ्ते हफ्ते भर दिल्ली में उनको रुकना पड़ता था। अरुणाचल की जनता के पैसों से वहां होटलों में रहते थे, वहां के नेता उनको मिलने का टाइम नहीं देते थे, मिलने का टाइम नहीं देते। कांग्रेस के इतने प्रधानमंत्री हुए, वो कितनी बार अरुणाचल आए थे, किसी को याद भी नहीं होगा। आपने कांग्रेस के इतने सालों तक प्यार दिया, क्या उन्होंने आपके प्यार को सम्मान दिया क्या? भाई और बहनों, यही कांग्रेस की हकीकत है, यही नामदारों की असलियत है। उनके लिए वोट बैंक ही सब कुछ है। यही कारण है कि इतने वर्षों तक अरुणाचल और नॉर्थ ईस्ट को उन्होंने भुला दिया था। उनके ढकोसला पत्र में देखिए, नॉर्थ ईस्ट कहां होता है, उनके बजट उठाकर देख लीजिए, नॉर्थ ईस्ट को वो कितना स्पेस देते थे, आपकी आवश्यकताओं को कितना सम्मान देते थे। एक कांग्रेसी है जिसने नॉर्थ ईस्ट को ना तो दिल में जगह दी और ना ही दिल्ली में जगह दी। दूसरी तरफ भाजपा है जिसने नॉर्थ ईस्ट के दिल को भी जोड़ा और दिल्ली को आपके पास लेकर के चली आई। साथियों, ये अटल जी ही थे जिन्होंने पहली बार नॉर्थ ईस्ट के विकास के लिए अलग मंत्रालय बनाया। अटल जी ने जो काम शुरू किया, आपको आपके इस चौकीदार की सरकार ने आगे बढ़ाया और हर 15 दिन में कोई न कोई केंद्रीय मंत्री की ड्यूटी नॉर्थ ईस्ट में लगाई हमने। बीते 5 वर्षों में मैं खुद 30 से ज्यादा बार और सैकड़ों बार केंद्र सरकार के मंत्री हमारे इस नॉर्थ ईस्ट के पूरे क्षेत्र में आ चुके हैं। साथियों, हम बार-बार आपके बीच आते हैं क्योंकि हमें मां भारती के कोने-कोने से प्यार है, जन-जन से लगाव है। कांग्रेस सिर्फ वोट के लिए, सत्ता के लिए आपको याद करती है, क्योंकि वहां सिर्फ एक ही परिवार से लगाव है।
कांग्रेस की ये नीति एक वोट बैंक बनाने की रही है। वो इसी वोट बैंक के लिए काम करती है, फिर चाहे उससे देश का नुकसान क्यों न हो, उससे अलगाव क्यों न पैदा हो।